TESTOSTERONE हमारे फिटनेस इंडस्ट्री का हीरो है, लेकिन लोगों को लगता है कि TESTOSTERONE बढ़ाने में हमारा क्या फ़ायदा अगर बॉडी बिल्डिंग में जैसे लीन टिश्यू ऐड करना या फैट लॉस करने में खास इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन ऐसी बात नहीं है। जो TESTOSTERONE है इसका आपके दिमाग के ऊपर, मतलब मान के चलिए आप कितनी स्ट्रेस सह सकते हैं, आपका जो स्ट्रेस थ्रेशोल्ड है उसको ऊपर करने में TESTOSTERONE का एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट हाथ है। अब जब मैं TESTOSTERONE की बात करता हूँ तो मोस्टली मैं टोटल TESTOSTERONE की बात करूंगा। उसमें क्या होता है, ninety five to ninety six percent S H B G से बाउंड होता है, मतलब सेक्स हार्मोन बाइंडिंग ग्लोबुलिन से, मतलब एक, एक प्रोटीन होता है, और तीन या चार परसेंट बायो अवेलेबल होता है। तो लोग कहते हैं भाई सिर्फ, अ, फ्री TESTOSTERONE ही मैटर करता है, एस एच बी जी वाला जो बाउंड है मैटर नहीं करता है। एंड माय आंसर इज कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, पूरा टोटल TESTOSTERONE भी मैटर करता है, क्योंकि इसके बड़े सारे साइकोलॉजिकल फंक्शंस हैं बॉडी में, ब्रेन को रिलेटेड बहुत सारे फंक्शंस हैं। तो इसलिए total TESTOSTERONE is something we should wish कि हमारा बढ़े, और डेफिनेटली फ्री TESTOSTERONE पे भी हमारा, अ, थोड़ा जोर होना चाहिए। तो आप देख सकते हो जैसे मेरे, अ, एक क्लाइंट हैं जिनका हमने ऑलमोस्ट थ्री टाइम्स TESTOSTERONE कर दिया था टोटल TESTOSTERONE। अब एक प्रॉब्लम क्या है जो मैं सबसे बड़ी प्रॉब्लम देखता हूं लोगों में कि सेक्स स्टेरॉइड हार्मोन, अब TESTOSTERONE की बात करो, ईस्ट्रोजन की बात करो, दोनों का ढंग से होना बहुत जरूरी है। तो स्लीप जो है, ढंग की स्लीप इतनी, इतना बड़ा प्रॉब्लम हो गया आजकल की दुनिया में कि सबसे बड़ा जो अफेक्ट कर रहा है healthy levels of sex steroid hormones, TESTOSTERONE and oestrogen, अब मेल और फीमेल दोनों की बात कर रहा हूं, वो लैक ऑफ स्लीप ही हो रहा है। पहले डिसाइड करते हैं कि मतलब लैक ऑफ स्लीप किसको बोलते हैं। तो international classification of sleep disorders की बात करूं, I C, I, I C S D three में, उसमें ये माना जाता है कि इनसफिशिएंट स्लीप वो कंडीशन है जहां तीन महीने तक आप वीक में मेजरली आपको स्लीपीनेस फील होती है, या, या फिर जैसे हफ्ते में सात दिन होते हैं, चार दिन आपको लगता है नींद ढंग की नहीं हुई, दिन को स्लीपीनेस फील हुई, तो मतलब आप स्लीप डिसऑर्डर से गुजर रहे हैं, और जो कि बहुत दिक्कत करता है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ बड़े ही ईजी चीजों की, लाइक वेरी सिंपल थिंग जो हम सारे फॉलो कर सकते हैं, जिससे हमारी स्लीप क्वालिटी और स्लीप क्वांटिटी दोनों बढ़ेगी और हमारी quality of life definitely impact हो। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो पहला पार्ट है, हर किसी को पता है कि आजकल लाइफ में स्ट्रेस बहुत बढ़ गई है। अगर स्ट्रेस बढ़ती है, स्लीप क्वालिटी पुअर होती है, फिर हम कैफीन के ऊपर बहुत जोर देते हैं, तो ये एक विशियस साइकिल हो जाता है, क्योंकि कैफीन बढ़ेगी वो स्लीप क्वालिटी को फिर से खराब लेके जाएगा, तो ओवरऑल हमारी स्लीप खराब होती जाएगी और स्लीप एजिंग बहुत तेज करती है। जिम के रिजल्ट्स की बात कर लो, हमारी सोशल इंटरेक्शंस हो गए, हर किसी को अफेक्ट करती है। तो there is something called H P A axis, hypothalamic pituitary adrenal axis. तो लैक ऑफ स्लीप और स्ट्रेस बेसिकली इसको एक्टिवेट करते हैं। तो इसके लिए जो सबसे पहला टिप है आज के लिए वो है, वो ये है कि अगर हमारी बॉडी में ऑक्सीजन ज्यादा होगी और कार्बन डाइऑक्साइड रिलेटिवली कम होगी तो हम बेटर परफॉर्म करेंगे। हमारे सेक्स स्टेरॉइड हार्मोन्स के लिए बेटर ब्रीदिंग जो है एक सिंपल सा तरीका बड़ा अच्छा है। इसलिए जो लोग बहुत ओबीस होते हैं उनके अगर कभी आपने ब्लड टेस्ट कराए हो तो बहुत खराब इसीलिए होते हैं क्योंकि वो ढंग से ब्रीद नहीं कर पाते। क्योंकि ओबिसिटी और लैक ऑफ ब्रीदिंग एक बड़ी कॉमन प्रॉब्लम है। लेकिन एक और चीज है जिससे हम स्ट्रेस को टारगेट कर सकते हैं। पहला पार्ट तो प्राणायाम हो गया, ठीक है, सबको प्राणायाम जरूर करना है, उससे ब्रीदिंग बेटर होती है, ब्रीदिंग बेटर होती है उससे ऑक्सीजन ब्लड में ज्यादा होती है, वो ज्यादा ब्लड ही हो, वो ज्यादा होगा तो हमारे हार्मोन सही रहेंगे। अब एक चीज और क्या, अगर हम सप्लीमेंट्स की बात करें इस डायरेक्शन में, तो मेरे पास आज एक बड़ी कमाल की चीज है इस चीज के लिए, वो है हमारा Sunova का एंटी स्ट्रेस।
अब इन भाई साहब में बड़े ही पोटेंट तीन चीजें हैं। पहला अश्वगंधा। अब देखिए अश्वगंधा क्या है, अश्वगंधा एक एडाप्टोजेनिक हर्ब है। आपने सुना होगा ये TESTOSTERONE बूस्टर भी है, डेफिनेटली है। वो किस केस में है, अगर मान के चलिए लैक ऑफ स्लीप से आपकी लाइफ में स्ट्रेस बहुत ज्यादा हो गई है तो अश्वगंधा एग्जैक्टली उसी डायरेक्शन में काम करेगा, इसलिए अश्वगंधा इसमें। दूसरा पार्ट इसमें ब्राह्मी है। तो ब्राह्मी को हम बोलते हैं बक-, बकोपा मोनिएरी। अब ये भी बड़ी कमाल चीज है। देखिए जब भी हमारी बॉडी में स्ट्रेस बढ़ती है, किसी टाइप की कोई भी चीज होती है, समथिंग कॉल्ड इन्फ्लेमेशन। अगर इन्फ्लेमेशन बढ़ेगी तो दिक्कतें होनी शुरू होंगी। तो, अ, अगर आप ज़्यादा फल खाते हैं, सब्जियां खाते हैं, हेल्दी खाना खाते हैं, वो एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है। ब्राह्मी हमारा एंटी इन्फ्लेमेटरी है क्योंकि इसमें बहुत ही पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स हैं। उसके बाद हमारे ब्रेन फंक्शन के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। उसके बाद ये स्ट्रेस और एंग्जाइटी प्रिवेंट करने के लिए उसके लिए भी बहुत बढ़िया है। इसमें कुछ एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज भी हैं और ये ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने में हेल्प भी कर सकता है। और जिसमें लास्ट चीज है वो है गोटू कोला। गोटू कोला सिर्फ आयुर्वेदिक, आयुर्वेद में यूज नहीं होती, ये एक्चुअली इंडोनेशियन जो पुरानी मेडिसिन है, चाइनीज है, वहां पे भी इसका मेंशन है। तो अगेन ये कॉग्निटिव फंक्शन, ब्रेन फंक्शन के लिए बहुत कमाल की चीज है। स्ट्रेस और एंग्जाइटी अगेंस्ट बहुत अच्छा काम करती है। ये एज अ एंटी डिप्रेशन भी बहुत बढ़िया काम करती है। इंसोम्निया और जॉइंट पेन के लिए भी बहुत कमाल की चीज है। जो भी मैंने चीजें बोली हैं इन सारी हर्ब्स के बारे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में स्टडीज होंगी जहां से मैं बोल सकता हूं। लेकिन ऑल इन ऑल बड़ा कमाल का प्रोडक्ट है। इफ यू टेकिंग समथिंग जैसे जिसमें इस टाइप की फॉर्मुलेशन है, अगर आप ये लेना चाहते हैं, लाइक मेरा पर्सनल प्रेफरेंस ये रहता है सुबह ब्रेकफास्ट के साथ और डिनर के बाद ये नींद क्वालिटी बेटर करने में हेल्प करता है और स्ट्रेस मैनेज करने में भी हेल्प करता है। अब एक सबसे इंपॉर्टेंट टिप आपको मैं बताता हूं। आपने एक चीज देखी होगी कि जब भी लोग गांव में जाते हैं तो गांव में लोग जल्दी सोने शुरू हो जाते हैं। अब तो वैसे वो भी लेट हो गया, लेकिन उसका रीजन है क्योंकि जो हमारी नींद है ये लाइट सेंसिटिव बहुत ज्यादा है। तो, उम, बहुत सारे लोग, जैसे कुछ टाइम पहले एक, एक रिसर्च स्टडी हुई थी, उसमें लोगों को रॉकी माउंटेन्स में ले गए थे और जब वहां पे ले गए थे उन लोगों को, सब अपने दो घंटे पहले ही सो गए क्योंकि लाइट ही नहीं थी। तो इसलिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट क्या रहता है कि अगर जब भी आप सोने की तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी करना बहुत जरूरी है। और तैयारी कैसे की जाती है कि आप घर की लाइट डिम कर दें, बहुत कम कर दें, आहिस्ता आहिस्ता अपने नाइट शूट में स्लिप हो, तो उसके बाद नींद की क्वालिटी बहुत अच्छी रहती है। रिमेंबर जो लाइट वाला पार्ट है वो बड़ा जरूरी है। और I guess it goes without saying कि आपका फोन आसपास नहीं होना चाहिए, नहीं तो दिक्कत करता ही करता है। अब इसके बाद एक अ-, अ-, अगला पॉइंट, और हम डेफिनेटली श्योर बड़े लोगों को शौक लगेगा इस चीज से। पहले हाथ खड़ा कीजिए और एटलीस्ट कमेंट कीजिए कितने लोग रोज अलार्म यूज करते हैं उठने के लिए। आपने कभी एक चीज नोट करी है, जैसे आप अलार्म, अ, बजता है इंसान का रिएक्शन कैसा था? I'm not a good actor though, लेकिन you get the idea. अब मान के चलिए जब एकदम अलार्म आपको ऐसे उठाता है और बार बार स्नूज बटन आप करते हो तो कहीं ना कहीं ये छोटी आपको कार्डियोवैस्कुलर इंजरी देता है। कभी कभार अलार्म यूज करने में कोई, अ, दिक्कत नहीं आती, लेकिन रेगुलरली अलार्म यूज करते हैं, छोटी छोटी कार्डियोवैस्कुलर इंजरीज रेगुलरली आती हैं। तो मान के चलिए महीना, छह महीना, साल, पांच साल, दस साल, बीस साल में वो छोटी छोटी चीजें एक्युमुलेट होकर कितनी बड़ी हो सकती है। इसलिए alarm is not the best way to go about it. सबसे बेस्ट चीज क्या है कि हर रोज रात को सेम टाइम पे सोएं, सेम टाइम पे उठें, बॉडी को आदत हो जाती है, आपको अलार्म की जरूरत पड़ती नहीं और अच्छी डीप क्वालिटी स्लीप आती है। अब आजकल टाइम ऐसा है कि पहला टाइम ऐसा होता था बीस पच्चीस साल पहले कि शराब पीने को खराब माना जाता था, लेकिन आजकल कुछ उसको जेंडर राइट्स के नाम पे जस्टिफाई करते हैं, कुछ पार्टी के नाम पे जस्टिफाई करते हैं, मतलब हर किसी का अपना अपना बहाना है। और गानों की तो बात ना करें जहां पे शराब का बड़ा ही ज्यादा मेंशन होता है। शराब आपको।
अच्छा सोने में हेल्प नहीं करती। मैरुआना आपको अच्छे सोने में हेल्प नहीं करती, जो चीजें बहुत कॉमन है दोनों के दोनों। शराब क्या करती है, शराब आपको अनकॉन्शियस होने में हेल्प करती है। फर्क है अच्छा सोना और अनकॉन्शियस होना। अनकॉन्शियस क्या होगा, आपको याद नहीं होगा क्या होगा, पड़े रहोगे। लेकिन डीप स्लीप जो कि हमारे रिस्टोरेशन के लिए, रीजनरेशन के लिए, रिकवरी के लिए बहुत जरूरी होगी, अगर आप शराब पीते हैं तो वो आपसे दूर रहेगी। और एक स्टडी हुई थी एटीज में, जब सबसे पहली वन ऑफ स्टडीज रेम स्लीप के ऊपर, मतलब रेम होती है rapid eye movement sleep, deep sleep होती है। अगर कुछ चूहों को हमने रेम स्लीप नहीं दी तो वो उनको ज्यादा जल्दी मार देती है एज कंपेयर टू अगर हमको खाना ना दे। तो REM sleep is as important as food, और इसकी बड़ी इंपॉर्टेंट अमेजिंग कैपेबिलिटीज हैं जो कि शराब से सब चली जाती हैं। तो अगर आप रोज रात को शराब पी रहे हैं, एक दो पैग पी के सोचे कि हेल्दी होंगे, नहीं, ये आपकी स्लीप को खराब करती है। इस पर मैं एक और पॉइंट आपको बताता हूँ। कुछ लोग क्या करते हैं कि वो वीक डेज पे पांच घंटे सोते हैं और वीकेंड्स पे क्या करते हैं, थोड़ा ज्यादा सोने की कोशिश करते हैं। लेकिन एक बात आप याद रखिए, पहले लोगों को लगता था स्लीप डेट नाम की चीज होती है कि अगर आप पांच दिन ढंग से नहीं सोए, दो दिन पूरा ढंग से सो जाएंगे तो पूरे वीक का काम हो जाएगा। This is not how it works. जिस दिन की नींद गई तो वो गई। अब अगर मैं वीकेंड की बात करूं तो इसलिए कंसिस्टेंसी जो नींद की बात करें तो वीकेंड पे अगर आप नींद पूरी कर रहे हैं तो दैट डजंट मेक सेंस। और हमारे पास कुछ स्टडीज ऐसी थी जिसमें ये देखा गया था कि अगर तीन ग्रुप्स हैं, एक जो रेगुलरली बहुत कम सोते हैं पांच पांच घंटे, मॉर्टेलिटी रेट, उसमें ओबिसिटी रेट, डायबिटीज होने का रेट साठ परसेंट से ज्यादा बढ़ जाता था। उनमें से अगर कुछ लोग ऐसा करते थे कि पांच दिन ढंग से सोते, पांच दिन ढंग से नहीं सोते थे और दो दिन सोते थे, तो उनमें एटलीस्ट इस ग्रुप से तो कम था लेकिन फिर भी ज्यादा था। तो, तो मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या है कि रेगुलरली हमें सेम टाइम पे सोना उठना है वीकेंड्स पे भी। इससे क्या होगा, जो आपका सबसे पावरफुल मैकेनिज्म है एंटी एजिंग का, हमेशा जवान रहने का, स्लीप, वो सेट सेट रहेगा। आजकल गर्मियों का टाइम है, ठीक है, और गर्मियों के टाइम पे गर्मी बहुत होती है। हमने कभी देखा रात को अगर कूलर, एसी, फैन नहीं चल रहा तो नींद नहीं आएगी। उसलिए क्यों? क्योंकि आपके दिमाग को एक दो डिग्री टेम्परेचर गिराना बहुत जरूरी होता है डीप स्लीप में जाने के लिए। तो अगर आप सोने से पहले जैसे हॉट शावर लेते हैं, मतलब आपने गर्म शावर लिया, उससे क्या होता है, आपके पाँव से, आपके हाथ से हीट डिसिपेट होती है। कुछ लोग क्या करते हैं, मतलब एक अच्छी स्लीप स्ट्रेटजी हो सकती है, खासकर सर्दियों में ज्यादा, गर्मियों में तो डेफिनेटली यूज नहीं हो सकती है। अब पाँव में ग्लव्स लगा लीजिए, हाथ में ग्लव्स लगा लीजिए, बाकी पूरी बॉडी में बड़ा कम वो हो, होना चाहिए, आ, कपड़े होने चाहिए, तो आपकी हीट डिसिपेट होगी। जब हीट डिसिपेट होगी, कोर बॉडी टेम्परेचर ड्रॉप करेगा। जब वो ड्रॉप करेगा तो you have like really good sleep. इसलिए कुछ लोग जैसे बहुत कम कपड़े पहन के सोना पसंद करते हैं। अगेन जो कोल्ड है थोड़ा वो ज्यादा बेटर होता है for sleep as compare to hot temperature. और मेरा लास्ट पार्ट है कैफीन के ऊपर। मेरा लास्ट वीडियो मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया था कि कैफीन जो है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के ऊपर कैसे असर करता है। लेकिन कैफीन के बारे में एक ही रिकमेंडेशन है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बोलते हैं हम ब्लैक कॉफी पीते हैं और उसका सो जाते हैं। सेम चीज जो मैंने अल्कोहल के बारे में बोली थी, सोना और डीप स्लीप में होना, अनकॉन्शियस होना और डीप स्लीप में होना दो बहुत अलग अलग चीजें होती हैं। कैफीन होती है उसकी हाफ लाइफ होती है छह घंटे और क्वार्टर लाइफ होती है बारह घंटे। तो सुबह दस बजे की कैफीन थोड़ी बहुत रात को दस बजे भी आपके पास होगी, और कैफीन और डीप स्लीप का आपस में बिल्कुल नहीं बनती। तो इसलिए रिकमेंडेशन ये है कि अगर कोई कॉफी पीनी है तो बारह बजे के पहले रखें। अगर आप पांच छह बजे कॉफी पीते हैं, अगर आपको नींद आ भी जाती है डीप स्लीप में जाने से वो चीज आपको रोकेगी। तो गाइस ये सिंपल से कुछ तरीके थे जो आप यूज कर सकते हो। I hope you found this video helpful. I see you next one. Till then, bye.